नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं और उन्हें देखते हुए हमारा हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ पर हमने देखा कि कल सिल्वर ने एक गैप डाउन ओपनिंग शो की थी और उसके बाद मार्केट में एक करेक्शन, फिर बाइंग, फिर साइडवेज ट्रेंड को इसने कंटिन्यू रखा, ऊपर गया मार्केट, यहाँ से फिर इसने सेलिंग दिखाई और थोड़ी रिकवरी फिर लेने की कोशिश करी थी। एंड होने से पहले एक और डिप लिया और मार्केट ने फिर अच्छे से रिकवर करके सिक्सटी सेवन थाउजेंड के आसपास लास्ट ट्रेडिंग प्राइस को क्लोज कर दिया। आज हमने देखा कि मार्केट ने थोड़ी सी अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है जो इसने कल कंटिन्यू करी थी और उसके बाद अभी तक सिल्वर का प्राइस जो है वो sixty seven thousand six hundred के आसपास कहीं ट्रेड कर रहा है। थोड़ी देर हो गई है इसे यहाँ पर ट्रेड करते हुए। आगे का हम देखते हैं कि किस तरीके का हमें ट्रेंड नज़र आ रहा है। दोस्तों, सिल्वर में पिछले कुछ सेशन से हमने देखा कि गोल्ड कांस्टेंट रहा है और सिल्वर में हमें एक तेज़ी देखने को मिली। उसके बाद आ, सिल्वर और गोल्ड दोनों ही काफ़ी अच्छे से करेक्शन दिखाई उन्होंने अपने हायर लेवल से। और वहाँ के बाद आ, कल हमने जिस तरीके का सेशन देखा, गोल्ड में एक बहुत अच्छी हमें करेक्शन देखने को मिली। सिल्वर बार बार कहीं ना कहीं हमें ये लग रहा था कि सिल कि अगर गोल्ड के प्राइसेस में थोड़ी सी भी तेज़ी आती है तो सिल्वर के प्राइसेस में एक अच्छी खासी हमें अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो वो एक चीज़ रही थी जो सिल्वर को अभी तक स्ट्रांग बनाए हुए है और प्राइसेस अभी उतना नीचे नहीं गिर रहे हैं जितना गोल्ड में हमने डाउन साइड देखी है। यहाँ पर आज जिस तरीके का सेशन है, गोल्ड और सिल्वर दोनों में ही गोल्ड में प्राइसेस को अपने आप को होल्ड करने के लिए आज चांसेस बने रहेंगे कंसोलिडेशन के। सिल्वर में हमें थोड़ी सी अपसाइड ट्रेंड देखने को मिल सकता है। ये भी चांसेस हैं कि कल का हाई ब्रेक हो जाए। सिल्वर में कल का लो ब्रेक करना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल रहेगा, हाई ब्रेक करना काफ़ी ज़्यादा आसान रह सकता है। तो प्राइसेस जो हैं वो अभी अपने कल के हाई से भी बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है। कल का हाई मेरे ख्याल से 233 का था, 68 233, वहाँ से भी अगर हम बात करें तो चार करीब 600 साढ़े छः सौ पॉइंट की एक डाउन साइड अभी इन्होंने दिखाई हुई है और कल का हाई ब्रेक करना काफ़ी ज़्यादा ईजी रह सकता है Silver MCX के लिए। ये मेरा अभी का आगे का व्यू है। आ, डाउन साइड शॉर्ट सेलिंग बिल्कुल अवॉइड करें आज सिल्वर में। जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा अच्छे से स्ट्रांगली रिएक्ट कर सकता है। ये हमें देखना होगा कि इवनिंग सेशन तक मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। पर शॉर्ट सेलिंग बिल्कुल आप अवॉइड करें। नीचे के प्राइसेस अगर आपको यहाँ sixty eight, sixty six, eight hundred के आसपास तक के प्राइस मिलते हैं तो वो एक काफ़ी अच्छा प्राइस रहने वाला है हमारे लिए बाइंग के लिए। थोड़ा सा और आगे चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, यहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड और व्यू हमें नज़र आ रहा है। गैप अप ओपनिंग बहुत स्ट्रांगली मार्केट ने प्राइसेस को ऊपर में होल्ड किया। अगले दिन गैप डाउन ओपनिंग और गैप डाउन ओपनिंग के बाद सिल्वर ने एक करेक्शन इतनी स्ट्रांगली दिखाई कि प्राइसेस जो थे वो काफ़ी नीचे आ गए। उसके अगले दिन फिर मार्केट ने ऊपर के प्राइसेस को होल्ड किया। कल पूरे दिन मार्केट ने इस तरीके का एक ट्रेंड रखा कि कोई मूवमेंट नहीं हो रही, ऊपर नीचे एक कंसोलिडेशन में रखा था। नीचे जब गोल्ड ने काफ़ी अच्छे से करेक्शन दिखाने की कोशिश करी तो प्राइसेस नीचे आए और वहाँ से अभी मार्केट थोड़ा सा रिकवर करता हुआ नज़र आ रहा है। अभी आगे का हम देखते हैं कैसा व्यू है कैसा नहीं। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं दोस्तों मार्केट में सेलिंग, यहाँ से थोड़ा सा कंसोलिडेशन, हल्की सी अपसाइड, फिर डाउन साइड, फिर मार्केट ने एकदम से एक अपसाइड दिखाई और वो अपसाइड जो थी वो कंटिन्यू रही। 74,000 के लेवल्स ब्रेक किए, वहाँ से मार्केट में फिर सेलिंग आई और सेलिंग ये अभी कल तक कंटिन्यू थी। आज हमें थोड़ा सा मार्केट थोड़ा स्टेबल नज़र आ रहा है, ऊपर नज़र आ रहा है और ज़्यादा ऊपर जाने के चांसेस इसमें लग रहे हैं। कौन कौन से लेवल्स हैं अभी हम बात करेंगे, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। करंट प्राइस है sixty seven thousand five ninety। चार घंटे के टाइम फ्रेम पे एक बार देखते हैं कि क्या, क्या हमें नज़र आ रहा है। यहाँ हमने देखा मार्केट में सेलिंग, बाइंग, फिर सेलिंग, फिर सेलिंग, फिर बाइंग और ये अप ट्रेंड कंटिन्यू रहा। फिर यहाँ से सेलिंग डाउनफॉल, फिर कंसोलिडेशन पार्ट स्टार्ट हुआ और फिर मार्केट में एक अपसाइड ट्रेंड और वहाँ से हमें सेलिंग करके मार्केट अभी करंटली थोड़ा सा रिकवरी दिखा रहा है। करंट प्राइस 67,566। और एक बार थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि क्या ट्रेंड अभी नज़र आ रहा है। पेंडेमिक, उसके बाद recovery phase, bull run 78,000, selling consolidation, थोड़ा अपसाइड व्यू, फिर सेलिंग और यहाँ से एक strong upside. Current price 67,577। दोस्तों सिल्वर को अभी इन प्राइसेस पे थोड़ा सा सपोर्ट मिल रहा है। आ, मेरे पास कल मैसेज आया कि आ, मैं सेलिंग भी बता रहा हूँ, बाइंग भी बता रहा हूँ, पता नहीं किसने करा था, मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा अभी। तो देखिए ट्रेडर्स जो है वो सिर्फ ये समझते हैं कि हमें सिर्फ लेवल्स पता लग जाए तो हम बहुत अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। देखिए, लेवल्स आपकी हेल्प करते हैं। अगर मैं आपको दो लेवल अभी बता दूं कि सिक्सटी थाउजेंड के नीचे सेलिंग है और सिक्सटी वन थाउजेंड के ऊपर बाइंग है, आप उस टाइम भी ये कह सकते हैं कि मैं सेलिंग भी बता रहा हूँ, बाइंग भी बता रहा हूँ। देखिए, लेवल्स आपकी हेल्प करते हैं। लेवल्स इस तरीके से हेल्प करते हैं, आपको सिक्सटी वन थाउजेंड के ऊपर मार्केट जो है वो थोड़ा स्ट्रांग नज़र आ रहा है, तो आप यहाँ पर सिक्सटी वन थाउजेंड के ब्रेक करते ही आप अपनी पोजीशन को लॉन्ग पोजीशन में क्रिएट करना शुरू कर देंगे। या फिर आप इस तरीके से करेंगे कि आपने अगर कोई भी शॉर्ट पोजीशन ले रखी होगी, आपका यहाँ पर प्राइस आता है तो आप स्टॉप लॉस में आप उससे एग्जिट कर ले कर जाएं। दोनों ही केस में या तो आपका पैसा बच रहा है या आपको प्रॉफिट हो रहा है। सिक्सटी वन थाउजेंड के ऊपर अगर आपने फ्रेश पोजीशन ली है, लॉन्ग पोजीशन, और मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है तो वेल एंड गुड। देखिए, ये लेवल है। यहाँ पर जैसे मैं बताता हूँ आपको कि छोटे टाइम फ्रेम पे एक प्राइस है जो कंसोलिडेशन ले आएगा, एक प्राइस है जो उसे स्ट्रेंथ, उसकी स्ट्रेंथ दिखा सकता है। सिल्वर में कोई भी अपसाइड आती है तो एक पर्टिकुलर प्राइस रहेगा जो उसकी स्ट्रेंथ दिखाएगा, उसके ऊपर एक और प्राइस रहेगा जो उसका, जो उस ट्रेंड को रिवर्सल में ले आएगा। आपको समझना होगा कि आप किस प्राइस पे आप एंट्री ले रहे हैं, एग्जिट ले रहे हैं। एक और चीज़ है फंड मैनेजमेंट। इस पर मैं पहले मैं बहुत बताता था कि आप अपने ट्रेड्स को किस तरीके से मैनेज करें। आपके लिए सबसे सही मैनेजमेंट ये रहेगी कि आपका जो, आपने जितना फंड्स यूटिलाइज़ किया हुआ है, अ, मेरा ये मानना है कि एक सिल्वर माइक्रो के लिए, मतलब एक किलो सिल्वर के लिए आपका फिफ्टीन थाउजेंड का फंड्स यूज़ आपके पास अवेलेबल रहना चाहिए एक सिल्वर माइक्रो के लिए। मतलब दस किलो के लिए आपका बैलेंस होना चाहिए एटलीस्ट डेढ़ लाख, मतलब दो सिल्वर मिनी के लिए। तो हम जैसे ट्रेड अगर करते हैं, एक अगर हम बड़ा लॉट लेते हैं तो इसी को आप सिक्स से मल्टीप्लाई कर लीजिए, नौ लाख के आसपास। हम, हमारी कोशिश क्या रहती है, जो ट्रेडर्स होते हैं ना, जो अपनी फ्रस्ट्रेशन में ज़्यादातर ऐसे मैसेज करते हैं, उनका इस तरीके से रहता है, उन्होंने एक लाख के फंड्स लगाए हैं मार्केट में और यहीं से वो बड़ी सिल्वर में वो ट्रेड करना शुरू करते हैं कि हमारे पास लीवरेज है, हम डब्बा ट्रेडिंग में कर रहे हैं। ये चीज़ आपको किसी दिन तो बहुत अच्छा दिखा सकती है, पर बहुत सारे ऐसे दिन होंगे जो आपको नुकसान देते रहेंगे, कंटिन्यूसली नुकसान देंगे। सबसे बड़ा रीज़न इसमें रहता है कि आपका माइंड आपके कंट्रोल में नहीं होता, आप पैनिक जल्दी हो जाएंगे, आप रिलैक्स मूड में रह ही नहीं सकते। तो ये बहुत सारे फैक्टर हैं जो आपका फंड कितना है, आप किस स्ट्रेटेजी के साथ आपने उसमें किसी पोजीशन में एंटर किया है, तो ये सारे फैक्टर हैं। टेक्निकल लेवल्स आपकी ज़रूर हेल्प कर सक करते हैं, पर सिर्फ ये एक फैक्टर नहीं रहेगा आपके लिए प्रॉफिट या लॉस दिखाने का।
ठीक है, तो बहुत सारी ये सब चीज़ें हैं। मनी मैनेजमेंट आपका कैसा है, टेक्निकल लेवल्स आप यूज़ कर रहे हैं नहीं कर रहे, स्टॉप लॉस आप लगा रहे हैं नहीं लगा रहे, और इन सब के बाद आपका सेल्फ कंट्रोल कितना है, आप ओवर ट्रेडिंग तो नहीं कर रहे। आपने कोई ट्रेड अभी ले लिया, उसमें अगर आपको लॉस हो जाता है, आपके अंदर इतना पेशेंस, मतलब मैं ये उन ट्रेडर्स की बात कर रहा हूँ जो पेशेंस नहीं दिखा पाते। 85 टू 90 परसेंट ट्रेडर्स ऐसे हैं जो एक लॉस होने के बाद, चाहे छोटा लॉस हो, वो उसे रिकवर करने के लिए ज़बरदस्ती ट्रेड करते रहेंगे। आप वेट कीजिए, नेक्स्ट डे आएगा, उससे नेक्स्ट डे आएगा, ना ट्रेडिंग खत्म हो रही है ना मार्केट खत्म हो रहा है, और आपके पास जो फंड्स थोड़ा ही कम हुआ है ना, बाद में रिकवर हो जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको मेंटेन करके चलनी होंगी। ठीक है, तो थोड़ा सा अभी वापस एक घंटे के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। दोस्तों यहाँ पर एक प्राइस लेवल है 67,700, इसने ब्रेक कर दिया एक बार, तो इसलिए इसमें मुझे स्ट्रेंथ नज़र आ रही है 67,700। ये प्राइस एग्जैक्ट यहाँ पर है जो इसने टच कर दिया है। डाउन साइड अभी मुझे नहीं लग रही है, इधर इट will consolidate और इट विल गो अप. तो मार्केट अगर नीचे आता है तो वो आपके लिए एक अच्छा, अच्छी अपॉर्चुनिटी रह सकती है सिल्वर में एंट्री के लिए। ठीक है, दूसरी चीज़ कि जो इससे नेक्स्ट लेवल होगा वो काफ़ी ऊपर है, मैं लेवल से एक बार लिख देता हूँ। पहला प्राइस मैंने आपको बताया सिक्सटी सेवन सेवन हंड्रेड, ठीक है। दूसरा प्राइस इसके जो ऊपर है वो है सिक्सटी एट नाइन फिफ्टी। इसके बाद इस प्राइस को भी अगर मार्केट ब्रेक कर देता है तो इसमें और ज़्यादा तेज़ी आ सकती है, मतलब सिक्सटी नाइन थाउजेंड ब्रेक होता है, काफ़ी और ऊपर के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। ये दो प्राइस आपके लिए हाल फिलहाल में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। एक जो इससे लास्ट प्राइस होगा वो बहुत ऊपर है अभी सेवेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इस प्राइस को अब, मतलब इस प्राइस के ऊपर सस्टेन करना, सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड ये प्राइस है। इस प्राइस के ऊपर अगर सिल्वर सस्टेन कर जाती है तो ही इसमें और ज़्यादा तेज़ी आएगी, अदरवाइज़ मार्केट जो है यहाँ तक जाने की एक्सपेक्टेशन तो मुझे लग रही है, यहाँ तक, यहाँ तक, इसके ऊपर जाना इसके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रह सकता है। तो फिलहाल अभी के लिए इसने थोड़ी सी एक कंसोलिडेशन फेज में तो एंटर कर ही लिया, तो मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ जो ये डाउन ट्रेंड था ये कहीं ना कहीं अभी फ़िलहाल थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है हमें, और मार्केट में थोड़ी इंट्राडे में रिकवरी या कंसोलिडेशन ऐसे चांसेस रह सकते हैं। तो शॉर्ट सेलिंग अभी मैं कहूँगा आपको आज के लिए आप अवॉइड करें।
ये यहाँ पर जो ये सपोर्ट लाइन आई, इसके ब्रेक होने के बाद ही अब मार्केट में फर्दर डाउन साइड आएगी। वो उसके चांसेस ज़्यादा हैं नेक्स्ट वीक, अभी थोड़े से कम लग रहे हैं, ठीक है। तो शॉर्ट सेलिंग अवॉइड कीजिए अच्छे प्राइस का, और सिक्सटी सेवन सेवन हंड्रेड के ऊपर थोड़ा सा भी मार्केट अब अगर होल्ड करता है तो आप बाइंग की पोजीशन ले सकते हैं और इस तरीके से आप सिल्वर में बने रह सकते हैं। इन लेवल्स का आप ध्यान रखिएगा ज़रूर। इसका तो ध्यान इसलिए नहीं रखना क्योंकि आज तो आता नहीं है, बाद में जब आएगा तब ये यही लेवल रहता है, कुछ और होता है तब का तब देखेंगे। ये दो लेवल ज़रूर आपके लिए आज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report, और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।